कि अब कर स्वागात है हमारी यूट्यूब चैनल रियक्शन मेकर्ज में यह पारस में हूँ ट्विकल और आज हमारे साथ है नई दोस्थ हिरल अज हम आपको बताने वाले हैं कॉलकाटा की सिटी के बारे में जिसने हमें कॉमेट भेजा है मांसी मोंडल ने उसने कहा के रियक्शन और कॉलकाटा श्री अगें हमें कोमेट भेज़ा है तो इसी तरह हमें कॉमेट भेज करें लिंक भेज दे प्लीज हेड़फों लगाना और पूरा जरूर देखेगा क्योंकि पूरा वीडियो हिंदी में तो आपको बहुत ही मजा आएगा तो देखते रही हमारे साथ वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है तो एंड तक जरूर देखेगा बीच से छोड़कर नमज जाएगा तो इस्ट अग्राम में भी आप हमें फॉलो कर दीजिये और वहां पर भी आप हमें किसी भी लिंक का डियम कर सकते हैं तो लेट स्टार्ट दर वीडियो है ऐसे तो आप लोगोंने कोलकता शहर के बारे में कैस तरी वीडियो देगा है लेकिन आज की वीडियो थोड़ा इंडिया में सबसे तेज बिकशित करने वाला शेहर के लिस्ट में शामिल है कोलकता इंडिया का ट्राट मेडियो सिर्जेर सबसे हायर जृडिप वाल ीडियए तो चलि एक्स्प्लोड करते हैं इंडिया की काउच्छिमंगाल की राज़तानी शहर को फुलकता को को इंडि बिटिश ने अपने बैपार उद्विकरन और रहने की सुभीधा के लिए बिल्कुल लंडन की तरह ही गंगा नजी किरारे सुतानुटी गविंदुपूर और काली काटा तीन अलग अलग गाव को मिलाकर कोलकता शाहर को बसाया था हाला कि तब के जमाने में इसे कैलकुटा नाम से बुलाया जाता था से लिए गुटा भारत का राजधानी हुआ करता था मतलब आज की पाकिस्तान और बंगलादेश का भी राजधानी कोलकता ही था 2001 में बंगल सरका ने कैलकाटा से ओफिशियल नाम कोलकता रख दिया इन सब बातों से पता चलता है कोलकता कितना पूराना शहर है और इसलिए कोलकता को जितना जानेंगे जितना एक्स्प्लोर करेंगे उतना ही सर्प्राइज निकल कर आएगा 2nd biggest football stadium से लेकर 3rd biggest cricket stadium तक Fast Metro से लेकर Fast Polo Club, Fast Oscar से लेकर Fast Nobel Prize, Fast Coffee House से लेकर Fast Newspaper, Fast Mobile से लेकर Fast TV Tower, Presidency से लेकर Calcutta University, Ravindanaad से लेकर Netaji, Fast Underwater Metro से लेकर Fast Cantilever Bridge तक हर एक में कोलकता की जमक है ऐसे ही कोलकता का City of Joy नहीं कहा जाता, कोलकता सच में City of Joy है जिसका मतलब है आनंद का शहर मुगर से लेकर Nawab तक, Nawab से लेकर British राच्च तक, British राच्च से लेकर राच्च तक कोलकता का भी पुराना नहीं हुआ है समय के साथ साथ ये शहर भी बदलता गया, लेकिन इसकी बागलियाना, Culture, Heritage, Architecture, Style, Honesty में कोई चेंजस नहीं आया कोलकता का भी ठकता नहीं है अपने सपनों को देखने में, Joy and Happiness इस शहर का Life Line है कुछ सब चोटी हो या बरी इसकी happiness में कवी कमिया नहीं आती अगर कोई festival ना भी हो तो भी लोग कुछ ना कुछ festival मान कर जुमता है That's कोलकता इसलिए बांगला में एक कहाँ बात है, 12 माशे, 23 पारबोन मतलब साल में सिर्फ 12 मेहिने होती है लेकिन बांगला में 13 फेस्टिवल आती है यही एस्टिव अप जॉइ, इसलिए लोग इस शहर के प्यार में पर जाते हैं कोलकता एक dynamic city है, इसकी culture, honesty, tradition, पूरे विस्ट बेंगल की एक versatile भर्शन कोलकता में दिखे जाते हैं कोलकता की यही awesome ने इस लोगों को अपने तरफ आकरशित करता है कोलकता विस्ट बेंगल की सिर्फ राजधानी शहर नहीं है यह शहर कुड़े विस्ट बेंगल की emotion है, जिससे सभी लोग दिल से चाहते है आज की कोलकता शहर एक development metropolitan city है जहाँ पे industry, education, trade, banking sector, eco hub, IT and software hub, fishing hub, film city hub, agriculture hub and many more इस सबसे कोलकता की economic boost मिलता है, जिससे शहर के GDP growth and finance stable रहता है इस सबके बज़े से ही कोलकता इंडिया का proud richest city है, दोस्तों क्या आपको बता है, बिटिश राट के समाए, लंडन के बाद कोलकता second most important city हुआ करता था पूरे बिश्य में culture, trade, business, major universities, economy industries and other major institutions कोलकता में ही constructed किया गया था इंडिया का सबसे पूराना चिरियागर कोलकता में ही मौजूद है, आलिपूर्जू, जहाँ पे royal bengal tiger के साथ अन्य animals भी शामिल है इसे सबके लिए 1875 में, जी हाँ 1875 में खोला गया था दुनिया का सबसे पहला पोलो क्लाब कोलकता में ही established किया गया था 1858 में इसे बनाए गया था, अब तो योरोप के कई सारे शहर में पोलो क्लाब मौजूद है ये तो सबको पता है कि बेंगुलिस कीताबे पर ना बहुत ही ज़ादा पसंद करते है और इसलिए बेंगुलिस की knowledge भी सबसे ज़ादा होती है लेकिन क्या आपको पता है दुनिया का second largest book market कोलकता में ही मौजूद है इंडिया के सासथ पुरे बिशे में college street book market second largest book market है कहा जाता है आगन आपको कोई किताब यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो समझे ओ किताब आपको कही पर भी नहीं मिलेगा कोलकता हमेशा ही science and technology को promote करते आया है इस शहर से कैसारे scientists निकल कर आया है कोलकता में ही मौजूद है एशिया का largest planetarium known as birra planetarium और यह दुनिया का second largest planetarium भी है जिसे 1963 में established किया गया था यहाँ पे आप लोगों को बता दू कोलकता में मौजूद science city Indian subcontinent का largest center for the culture science है West Bengal में जहाँ तो लोग पड़े लिखे हैं और बहुत ही knowledgeable है कोलकता इंडिया का एक लौता शहर है जहाँ पे total 6 लोगों को nobel prize मिला है इंडिया में सबसे पहले 1913 में गुरू रोबिंदुर ठाकूर को nobel prize मिला था और हाली में 2019 में अभीजीत बैनार जी को nobel prize मिला है यहाँ पे आप लोगों को बता दू फिलिम में भी सबसे पहला उसकार भी कोलकता शहर को मिला था शुत्यजीत राय को यह award मिला था अपने बिंगोली फिलिम पौथेर पाचाली के लिए इससे शहर की reach culture और कितना highly educated city है इससे पता चलता है कोलकता इंडिया का अकेला ऐसा लोटा शहरे जहाँ पे electric trams चलती है 1902 से trams पूरे कोलकता शहर में चलते आ रहे हैं हलाकि अभी modern AC luxury trams आ चुके हैं जो जादा enjoyable and comfortable है इसके अलावा only in Kolkata में ही handpool रिक्षा चलती है जो पूरे बिश्यमें सिर्फ Kolkata में ही है सबारी बैटने के बाद driver अपने हाथों से खीच के रिक्षा को चलाते है देश का सबसे पुराना port भी Kolkata में मौझूद है जहांसे 200 साथ से भी जादा समय से trade and promise होते आ रहे है बहुती कम लोगों को पता है river line port हुबली नदी में जो खीदिरपूर port नाम से जाना जाता है ये इंडिया का एक लौता river line port है क्या आपको पता है world का second largest cricket stadium Eden Garden Kolkata में मौझूद है हाली में बाना बलबभाई पैटल स्टेडियम के बाद Kolkata की Eden Garden स्टेडियम बिश्य का तीसरा सबसे बरा cricket stadium है शायदी कोई ऐसा होगा जिसे बेंगो लैंड Kolkata में फूटबल पसंद नहीं है यहां के लोग फूटबल के दिबाने हैं Kolkata में फूटबल की क्रेज अलगी है Kolkata में मौझूद कैलकाटा क्रिकेट एंड फूटबल क्लाब CCFC दुनिया का दूसरा सबसे पूराना फूटबल क्लाब है Kolkata का Salt Lake Stadium दुनिया का सेकेंट लार्जेस फूटबल स्टेडिया में देरलक सिट कापसिटी के साथ 1217 में फीपा अंडर 17 वर्लकाब भी Kolkata में होस्ट किया गया था फूटबल की क्रेज को देखते हुए फीपा ने Kolkata में वर्लकाब होस्ट करने की स्कोच रहा है इसके अलाबा मोहन बगान उस्टीओ जैसे ओल्डेस फूट वर्लकाब Kolkata में मौचूद है आजकाल तो मॉबाइल फोन स्मार्ट डिबाइस हम सबके पास है क्या आपको पता है इंडिया में सबसे पहले Kolkata में मॉबाइल फोन को यूस्ट किया गया था 1995 में चीप मिनिस्टर जोती बोशु ने पहला फोन मॉबाइल से इंडिया के यूनियन मिनिस्टर को किया था वेट वेट अभी खतम नहीं हुआ है क्या आप बता सकते हैं इंडिया में सबसे पहले टीवी कहा पे यूस्ट किया गया था 15 सेप्टेंबर 1959 में कोलकाता में नियोगी फैमिली ने टीवी यूस्ट किया था एक छोटी सी टेलीकास देली के स्टूडियो से हुआ था सिर्फ मोबाइल और टीवी नहीं इंडिया में सबसे पहले मेट्रो भी कोलकाता में शुरू हुआ था 1984 में देश में सबसे पहले मेट्रो कोलकाता में शुरूबात हुआ था और सबसे पुरारा मेट्रो कोचेस भी कोलकाता में ही चलती है हाला कि आज के समय में नया मोडन कोचेस आ चुके है स्रिप एही नहीं, इंडिया में सबसे पहले अंडर वाटर मेट्रो भी कोलकता के गंगा नदी के 30 मीटा नीचे से चलेगी जो गोलकता एंड हावरा शहर को कल्कता की कल्चर की बात करें तो यहाँ के कल्चर बहुती रीच है दिंगो लेंड कोलकता की सबसे बरा तोहार है दुर्गापूजा पूरे कोलकता में हजार से भी जादा दुर्गापूजा होती है जिसमें कई सारे बरे पूजा शामिल है शहर की एक एक बरे पूजा पंडल की बाजेट है 10 करोर से शुरू होके 50 करोर तक है साथ से 10 दिन तक चलने बाली दुर्गापुजा फेस्टिबल में करोरो लोग सुभे से रात तक शहर के एक जगा से दूसरे जगा तक घूमते है और इन समय में पूरे रात से दीन मेट्रो, ट्रेन, बास, आटोस अवेलेबल होती है इस समय कोलकता का एक अलगी नज़रा दिखता है कोलकता में मंदिर से लेके मज़ित, गिर्जा से लेके गुरु दुवारा चार्ज सबी लोग अपने अपने हुटसब को सेलिब्रेट करते हैं हर सब कोलकता में रेड रोड पे दूर्गापुजे का और गनाइजेशन किया जाता है जहां पे लाखो लोग शामिल होते है इंडिया के हर एक स्टेट एंड सिटीज की तरह कोलकाता में भी कुछ स्पेशल फूर्ड्स है इसमें रोशोगोला, शोंदेश, मिष्टी दोई, शिंगारा, दूद मालाई, पाएश, खीचूरी, कौशा मांगशो, माचेर जोल, चौप, तेले भाजा, घुगनी, रोल, कोलकाता स्टाइल बिरियानी, चीकेन चाप, चीकेन कबाब, पूचका और भी ऐसे कैसरे खाना जो जरूर ट्राइ करना चाहिए आपको, शिक्षा में बिंगो लैंड कोलकाता काफी आगे है, कोलकाता की शिक्षा की हार है 93.4%, यहापे कैसरे फेमास कॉलेज, यूनिवरसिटी एंड इंस्टिट्यूट बना हुआ है, इसमें कैसरे इंडिया के टॉप 10 बेस यूनिवरसिट कोलकाता में सबसे अच्छी बात यह है कि इंडिया के बाकी मेट्रोबाइटन सिटीज की तरह ट्राफिक जम का सामना नहीं करना पड़ता, इंडिया के बाकी किसी भी शहर के मुकाबिले ट्राफिक कोलकाता में स्मूथ है, राश और में भी 5-10 मिनित से जादा ट्राफिक नहीं होती, इससे शहर के किसी भी जगा पे जल से जल्द जाया जा सकता है, कोलकाता की ट्राफिक, कोलकाता ट्राफिक कुले समालते हैं, जो बहुत ही अच्छी मैनेजमेंट के साथ, पुरे कोलकाता शहर के ट्राफिक को कंट्रोल करते हैं, कोलकाता इंडिया का वन अब द पोलकता की ट्रांस्पोर्ट की बात करें तो इंडिया में सबसे ज़ादा पाब्लिक ट्रांस्पोर्ट पोलकता में ही है कोलकाता मेट्रो, कोलकाता सावर्बन ड्रेडवे, रिक्षा, लग्जरी टेक्सी, गॉवर्मेंट और पाब्लिक बासेस, ओटोस, फेरी, वाटर टेक्सी, ये सारे पाब्लिक ट्रांसकोर्ट एवलेबल है लोग अपने सिविदा के अनुसा ट्रांसकोर्ट को यूज करते हैं, इतने सारे पाब्लिक ट्रांसकोर्ट होने के बज़े से इतना पॉपुलेटेट शहर होने के बाद भी ट्राफिक एकदम स्मूथ रहता है इसमें आप लोगों को बता दू, सबसे सस्ते में पाब्लिक ट्रांसकोर्ट सिर्फ कोल्कता में ही चलती है जहां पे आज भी पाँच रुपए में मेट्रो, फेरी से लोग याता आत कर सकता है कोल्कता में मौझुक नेताजी शुबस चंद्रो बोस इंट्रनेशनल एरपोर्ट इंडिया का टॉप 5 बिजिएस एरपोर्ट में से एक है जहां से सालवर कई लाग इंजर स्ट्राइल करते हैं कोल्कता रेलवे से भी जुरा हुआ है कोल्कता में पाच-पाच बरे रेलवे स्टेशन मौझूद है हावरर रेलवे स्टेशन, श्यालदर रेलवे स्टेशन, शालीबर रेलवे स्टेशन, शत्रागाची रेलवे स्टेशन, कोल्कता रेलवे स्टेशन इन सारे रिल्वे स्टेशन में बाहर के स्टेट से एक्सप्रेस क्रेन अकर रुपती है इसमें हावरर रिल्वे स्टेशन इंडिया का सबसे बड़ा और बिजिएस रिल्वे स्टेशन है इंडिया में शायद और कोई शहर में एकने सारे रिल्वे स्टेशन मौझूद है इसके अलबा इंट्रस्टेट बास टर्मिनल एन पूर्ट भी शामिल है कोलकता में इस प्लैनेट, न्यू मर्केट, फैंसी मर्केट, हाती बागान, गोरिया हाट जैसे लोकेशन कम पैसे में आच्छी शॉपिंग करने के लिए मिल जाते है यहाँ पे सब कुछ बहुती कम दम में मिल जाता है कोलकता में बरे-बरे मनिशियों से लेकार आज के समय की कैसरे नाम शामिल है इसमें बिद्धा शागर, शोत्तुजीत राय, मादत टेरेसा, नेता जी, राम मोहन राय, रोबिंद्रो नाथ ठाकूर, शामी बिबेक अनन्दो आज के समय में स्वया घोशाल, शान, बापी लेहरी, अरजित सिंग, मौनली ठाकूर, प्रीतम, राने मुकरजी, काजोल, शिश्मिता शेंग, आमिता बच्चन, शोरव गंगोली, धेरो ऐसे नाम शामिल है जो कोलकता से जुरा हुआ है एक चीज जो इंडिया में कोलकता को सबसे खास बनाता है, वो है कॉस्ट आप लिबिंग कोलकता इंडिया का मोस्ट इंपोर्टेन मेट्रोपाइटन सिटी सोने के बाद भी यहाँ पे खाने से लेकर पहने तक, रहने से लेकर पाटी करने तक, लक्शरी लाइप विटाने से लेकर टाइट बजेट टक, सब कुछ इकदम कम पैसे में हो जाता है, जो कोलकता को शीको पर टाइड मैधान से लेकर पकस्रीट, बिष्व बंगला गेट से लेकर रविंद तेर्थो, आरिपुर जू से लेकर लइपरेरी ताथ, व्ट विळाम से लेकर मदर हाूस, पिल्सभाएट से लेकर मिलिनीयम पर्क आ, वक्स मूजिएम से लेकर इंडिय refuse m, हावरा ब्रिट से लेकर हुबली ब्रीच, बगबजर घाट से लेकर कुमुर टूली, नजरूल तितों से लेकर मिश्टी हाप, ये कोलकता की यालगालग वेरियंट है शायदी कोई एक वीडियो में कोलकता को एक्स्प्लोड किया जा सके, मुझे पता है मैंने काफी कुछ मिस्ट कर गिया, ये की वीडियो में कोलकता को एक्स्प्लोड करना सच में मुश्किल है, लेकिन जितना हो सके मैंने कोशिश किया है कौभर करने की, अगर आपको कोई भी के लिए वीडियो थोड़ा सभी अच्छा लगाए तो प्लीज इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना कोलकता एक तरफ जहां पे अपने ट्रेडिशन कल्चर हिस्ट्री अर्किटेक्ट्चर को पकड़ के रखा है दूसरी तरफ हाइड डेवलप मेट्रो सिटी स्काइस किर्पर माल्टि बलेग शॉपिंग मौल रकिटेक्टस सै एक हाइड डेवलपिंग सिटी के छोई और पर समय समय पे अपने आपको कैस्ञष करते आया है नौわか ता में जहां पे हिस्तुरी नजराते हैं वही साउता में स्टल्कता में मौडर अर्किटेक्टmet早 marvel नजधर आता है पा को लेकर आप अपना लाव इमर्शन एक्साइटमेंट हम सबसे कॉमेट पर जरूर शेयर करें मैं उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया है और आगे ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें मिलते हैं आप से कोई न्यू इंट वीडियो के साथ जय हिंद जय भारत तो मांसी जी आपको हमारा ये वीडियो केसा लगा जरूर में हमें कॉमेट कीजेगा और कॉलकाता से कोड़ भी हमारे वीडियो देख रहा है तो हमें जरूर बताएगा ये कॉलकाता केसा है और हमारा ये वीडियो केसा लगा हमें है तो वो भी हमें जरूर बताएगा और हमें तो पूरी जगह पर कहां पर गंदकी दिखी नहीं तो मोस्ट क्लीनेस्ट आप डिस्ट्रिक्ट भी वो कह सकते हैं कि बहुत ही मजा आया आपने देखने के लिए कि ऐसा भी क्लीन सेटी हो सकता है तो आपको ये वीडियो में से कौन से इंफर्मेशन ज्यादा अच्छी लगए और क्या आप खोलकाता के बारे में इतना सब कुछ जानते थे अगर हां तो भी बताइएगा और अगर कोई इंफर्मेशन आपको नहीं लगिए तो वह भी हम अकॉंट में जरूर बताइएगा और इनका वीडियो का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है जो उनका ओरिजिनल वीडियो है तो उन्हें भी सब्सक्राइब जरूर дома पूरशकार ओर या फ़ेला फोन यूस करना वो यूजरा पहला टेलिविजन यूस करना हो कोई भी वह सबसे पहले आता है कोलकथा की चीजी ऐसे है जो सबी को पढ़ना अच्छा लगता इसलिए वह नोलेजबल इतना है और नौबल पुरसकार के बाद की जाए तो वह भी सबसे पहले कॉलकाता में ही मीला था और उनकी एजुकेशन सिस्टम इतनी अच्छी है सबसे अच्छे स्टूडन भी वहां से निकलते हैं और यह हमारे भ अब देखा अब देखा अब देखा नंग दविडिया अपने पूरा वीडियो देखा यहां तक उसके लिए खुप धन्यवाद मांसी मॉंडल जी अगर आपके पास ऐसा कोई लिंक है तो हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताएगा या तो फिर आप हमें इंस्टागरम अब देख रहे हैं तो आप भी हमें सेंड कर सकते तो आपकी कोमेंट हम यहां पर जरूर दिखाएंगे तो यह आपके पास गोल्डन चांस है हमारे यूटुब चैनल के ऊपर आने के लिए और हमारे नए वीवर्स अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राब नहीं किया है त कि अच्छी एच्छी वीडियो और नो लेचे पेल वीडियो अपको फेल ए लेक्ने को मिले तो मिलते हैं नेक्श्ट